नमस्कार दोस्तों मैं KP जहा अपने खास कारिकरम आचार मनी जी की संस्ता में आपका हार डिक स्वागत करता हूँ दोस्तों ये कारिकरम स्वास्त से जुड़े ही समस्याओं के लिए है जिस पे हम आपको बताते हैं कि आप अपने स्वास्त को कैसे बहतर करें दोस्तों जीवन में स्वस्तर हर कोई रहना चाहता है और आप भी चाहते हैं मैं भी चाहता हूँ तो इस कारी करम आपके लिए है इस कारी करम में आपको बताएंगे कि आपना लाइप स्टाइल खाने पेने की बारे में जो भी समस्या है उसके उपचार बताएंगे तो ये कारी करम सिर्फ आपके लिए हैं, आपको बहुत ये कारी करम खास है, हम लोग इसी टाइम डेली लाइवाते हैं, डॉक्टर मनुर्मा जी हैं, जो आपके सवाल जवाब का बारे बताते हैं, तो सबसे पहले हम डॉक्टर मनुर्मा जी का स्वागत करते हैं, डॉक्टर दुनिया में ऐसा कौन सा वेक्ति है जो फिट नहीं रहना चाहता है, स्वस्त नहीं रहना चाहता है और आप भी रहना चाहते हैं, तो एक कारिकरम आप के लिए है इस कारिकरम में आज जो हम बात करेंगे एक जो आज के लिए बहुत बढ़ी समस्या है, मुटापा, यानि और उबेसिटी. इन तो कोई बिमारी नहीं है, मगर उस बिमारी की वज़ए से कई ऐसी समस्या आ जाती है, जिसके बारे में हम कारिकरम में चर्चा करेंगे. तो क्या कारण है कि मोटापा बढ़ जाता है और अपने संस्थान में इस बीमारी के लिए किस तरह से इसका उपाई है सबसे पहले तो यह है कि हमारे संस्थान में जो भी आते हैं उनको रोग के इसाब से कि उनको क्या है कुछ हम नारी के द्वारा उनकी जिबिया के द्वारा और उनकी नेल्स है उनका कलर और वो सब के द्वारा हम देखते हैं कि कहीं कोई basic कोई hormone disturbance तो नहीं हो रहा वो सब देखने के बाद हम उनको और कुछ तरह की हर्प्स हैं जो की शरीर से जितना भी फैट है उसको धीरे-धीरे कम करने लगती है दोस्तों मैं कही दिन से जो भी मेरा बात आती है तो विमारी की जड़ में मैं यही कहती हूँ हमारी किसी भी रोग के बारे में पहली सूचना लिवर ही देता है कि अब मैं काम नहीं कर पा रहा मैं अपना काम अपने सह्योगियों को दे रहा हूँ तो उसमें धीरे-धीरे सबी और गंस पे वो अपनी छोटी-छोटी समस्याय देने लगता है जब हमारा खाना ठीक से रात को पचा ही नहीं, सुबे तक हम वैसे ही लेके बैठे हैं, तो क्या होगा, धीरे धीरे हमारी कमर पर यानी बैली के उपर मास आना शुरू हो जाएगा तो आपने देखा होगा, आजकल क्या है, आईटी का जमाना है, तो सभी लोग दिन भर सिटिंग जॉब करते हैं, लगातार सिटिंग जॉब और पसीना बहता नहीं है, हम यसी के नीचे बैठे हुए हैं, और उसकी बज़े से क्या है, इधर हमने विटामिन डी ही लिया ही नह यह समस्या जब प्राइमरी कंडिशन में हो, तभी अगर पेशेंट्स अपने आपको संभालने में, उस समय उनको पेशेंट नहीं कहूंगी, पर थोड़ा सा अपने आपको संभाले, कैसे? अब जब हम लेट नाइट तक काम कर रहे हैं, तो हम खाना क्या खाएंगे? बैदा खाई हमने वो क्या है? वो गयों का रिफाइंड रूप है, हमने चीनी खाई वो क्या है? गुड का रिफाइंड रूप है, जितनी ज़्यादा चीजें हमारी लाइफ में रिफाइंड रूप में आएंगी, वो सभी हमें तकलीफ देंगी, वो कहीं न कहीं जमनी स्वाधिष्ट बनाया जाता है उनका रंग रूप बढ़ाया जाता है और उसकी वज़े से क्या होता है कि रंग देख करके हमें लगता है कि यह चीज हमें हमारी आँखों को अच्छी लग रही है तो हमारे शरीर को भी अच्छी होगी जरूरी नहीं है दोस्तों जो चमकता ह वह सोना नहीं होता आप कोशिश करें कि उस समय पे घर का खाना खाए और अगर घर का नहीं अभेलेबल तो कुछ फ्रूट्स या सलाद अपने थैले के अंदर डाल के रखें और वो खुद उसी समय निकाले और खाले आदा से पौना घंटे के बाद अपने डेस्क को छोड़ दस-पंदरा मिनट इधर उदर घूमें टॉरेट जाएं और जो भी आपकी लग रहा है कि हमें कुछ करना चाहिए उठकर के पानी पीए और आज के समय में क्या हो रहा है कि हम बैठे-बैठे ये पानी का ओर्डर कर देते हैं अरे कुछ हिलिये और हिले और जाकर के एक गि प्रस रुकी हुई थी तो वो भी तो डिस्चार्ज होगी हम उसको भी रोक रहे हैं और उसी का परिणाम क्या होता है कि हमारे पेट में दर्द होने लगता है हम टाइम बेटाइम हमें कबजी की समस्या भी आने लगती है मैंने यहां पर ज्यादा तर देखा है पेशेंट जिनकी सेटरडे संडे ओफ होती है उनको सिरफ सेटरडे को मोशन क्लियर होता है बाकी के 5-6 दिन उनका रुटीन इस तरह होता है कि जब उनका प्रेशर बनता है जाने का उस समय वो या तो ट्रेवलिंग कर रहे होते हैं तो वो उसको रोक लेते हैं और उसकी वज़े से क् बच्चों को भी मैंने फिस्चुला ववासीर होती देखी है मोटापा तो अपनी जगा पर है ही है इसके अलावा मैंने उनको थाइरोट में जाते देखा है कि उनको थाइरोट हो रहा है और बहुत सारी में तो एक ये भी आ रहा है कि जैंट्स को भी इस समय थाइरोट की स चाहिए था वो भी बढ़ना शुरूर हो गया इसकी वज़े क्या है कि हमारे पास खाने को बहुत कुछ है पर हम क्या खाएं कभ खाएं उसका हमें एहसास नहीं है हमारे खाने में जैसे आईरवेद में कहा है कि छे तरही के रस होने चाहिए उसमें तिक्त कशाय, मधूर, थोड़ा सा खाना चाहिए तिक तो उसके बाद कशाय, उससे भी थोड़ा इस तरह से करना चाहिए या फिर हम लवन का बहुत जादा इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमें इन छे रसों का बैलेंस करके ही खाना खाना चाहिए अगर आप ये सब कुछ नहीं कर पाते तो सबसे पहल या वीक में एक दिन फिक्स कर लें कि उस दिन आप अन नहीं खाएंगे बाहर की कोई चीज नहीं खाएंगे उसमें सिरफ फ्रूट्स होंगे सलाद होंगे या मिक्स वेजिटेबल सूप होगा सबसे पहला एक उपाए दूसरे नंबर पर ये है कि सुबह उठते या आप ए एकदम जलदी-जलदी खाना खाएंगे वो शरीर को लगेगा नहीं और वो वेश्ट रहेगा तीसरा उपाए ये है कि रात को कोशिश करें आट बज़े तक खाना खा लें अगर अगर शुगर नहीं है तो आप फ्रूट्स कह सकते हैं अगर शुगर है तो सरफ सलात खाके और जितना हो सके अगर घर में या आपके desk के आसपास थोड़ी भी जगा है तो दो-चार push-up दिन में लगा ले खाना खाने से आदा से एक घंटा पहले आपको इसमें ही इतने में ही फरक दिखाई देने लगेगा आपको बार बार बताता हूँ कि ये नमबर नोट कर लें ये हेल्थ का नमबर है जैसे डॉक्टर सहब ने बताया अभी आपको कि कोई भी समस्या है हमारे सथान के नमबर चल लें उन नमबर पर कॉल करें अपनी समस्याओं को बारे बताएं और समस्या का जो भी समस्या है उस आलस की तरह मत बैठें, कोई भी ऐसी समस्या है, जहां आप हिम्मत हार चुके हैं, लगरा कि आप कुछ नहीं होने वाला है, तो उम्मीद की किरन सिर्फ आपको है हमारे यहां, मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ, कि आप निरास नहीं होंगे, दवा किसी बिमारी का हमेशा इलाज नहीं है, दवा के साथ, याद रखी कि दवा के साथ आपको अपने लाइश्टाइल को चेंज करना परेगा, अपने खान पान को ध्यान रखना परेगा